आप सभी देख रहे हैं prems home plan. दोस्तों, हर रोज की तरह आज भी आप सभी के लिए हमने ये एक बेहतरीन सा सिंगल स्टोरी एक house plan लेके आए हुए और आज का हमारा ये जो प्लान आप देख रहे होंगे, आज इस वीडियो में हम इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे। दोस्तों, आप जैसे यहाँ पर मैं आपको एक इमेज दिखा रहा हूँ, इस जगह पे आप देख पा रहे होंगे ये जो घर है। आज इस वीडियो में इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे। ये जो प्लान है ये तीनों साइड से पूरे ब्लॉक है और फ्रंट साइड की ओर ओपन है, तो कुछ इस तरीके से हमने डिजाइन किया हुआ है, आप देख रहे होंगे। ये 2 बेडरूम्स के साथ है ghar ka naksha। जो इसका प्लॉट साइज टोटल आएगा वे आएगा 25 फीट बाई 35 फीट के अंदर, लेकिन हमने 25 बाई 5 फीट के अंदर फ्रंट साइड की ओर यहाँ पर गार्डनिंग करने के लिए स्पेस भी छोड़ा हुआ है, आप देख पा रहे होंगे। और फ्रंट साइड पर हमने बहुत ही सिंपल पर रखा हुआ है एलिवेशन वगैरह, और यहाँ पर हमने स्टेयर केस जो जीना है उसको हमने बाहरी साइड से रखा हुआ है, ताकि आप बाद में फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर करके रेंट पर देना चाहते हैं तो उसके लिए कोई दिक्कत ना हो। कुछ उस तरीके से हमने इस घर को प्लानिंग किया हुआ है। इसी कारण हमने स्टेयर केस यानी कि जीना जो है वो हमने बाहरी साइड से रखा हुआ है, आप देख पा रहे होंगे। और यहाँ पर आपको एक प्यारा सा बरामदा भी देखने को मिलेगा, जिसका साइज आएगा दोस्तों 25 फीट बाई 7 फीट के अंदर। 25 बाई 7 फीट के अंदर बरामदा आएगा। उसी बरामदा से हमने 7 फीट चौड़ाई पर जीना को चढ़ाया हुआ है, आप देख रहे होंगे। तो सबसे पहले आप कहीं से भी आते, आपको ले चलता हूं मैं इसके अंदर की ओर। आप कहीं से भी आएंगे, यहाँ पर रहेगा मेन आपको एक एंट्री डोर। इससे एंट्री डोर से एंट्री करके जाएंगे दोस्तों तो ये आप 15 फीट बाई 10 फीट के अंदर ये हॉल रूम पर पहुंचेंगे। ये जो हॉल रूम आप देख रहे होंगे ये सिटिंग हॉल आएगा आपका 15 फीट बाई 10 फीट के अंदर। अब अपना टीवी कैबिनेट, कैबिनेट वगैरह इस साइड की ओर वॉल पर आप सेट कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं रहेगा। और इस साइड की ओर आपको यहाँ पर एक डोर फ्रेम देखने को मिल रहा होगा पिंक कलर पर, जिससे एंट्री करके जाते हैं दोस्तों तो ये रहेगा 10 फीट बाई 10 फीट के अंदर हमने किचन के लिए यहाँ पर जगह छोड़ा हुआ है। उसके बाद बैक साइड की ओर यहाँ पर आपको 4 फीट बाई 5 फीट के अंदर यानी 5 फीट बाई 4 फीट के अंदर छोटा सा ओपन स्पेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख रहे होंगे कुछ यहाँ पर, और उसी से आपको इस साइड की ओर यहाँ पर एक डोर देखने को मिलेगा, जिससे एंट्री करके जाएंगे तो ये 10 फीट बाई 13 फीट के अंदर रहेगा एक बेडरूम। उसके बाद दूसरा बेडरूम पर जाने के लिए यहाँ से रहेगा डोर, ये वाला डोर से जाएंगे तो आप पहुंचेंगे ये दूसरा वाला बेडरूम पर, जिसका साइज भी सेम है 13 फीट बाई 10 फीट के अंदर, 10 बाई 13 फीट के अंदर। और दोनों बेडरूम के ठीक मिडिल पर आपको यहाँ पर एक डोर देखने को मिलेगा, जिससे एंट्री करके जाएंगे फाइव इंटू सेवन फीट के अंदर आएगा आपका यहाँ पर लेट बाथ। और लेट बाथ पर वेंटिलेशन के लिए कोई दिक्कत ना हो उसके लिए हमने बैक साइड की ओर यहाँ पर एक वेंटिलेटर का यूज किया हुआ है, जो यहाँ पर हमने ओपन स्पेस छोड़ा हुआ है डक यानी कि ओटीएस, उसके साथ कनेक्टेड रहेगा। बेडरूम पर भी उसी ओटीएस यानी कि डक से ही आपको वेंटिलेशन मिल जाएगा। आप देख रहे होंगे इस साइड की ओर एक कॉर्नर पर आपको विंडो भी देखने को मिल रहा होगा। तो उसके बाद अब स्टेयर केस से जो बाहरी साइड से स्टेयर केस था यानी कि जीना, उसी से होते हुए ऊपर की ओर जाते हैं दोस्तों तो आप पहुंचेंगे सबसे पहले इस जगह पे, फिर ये वाला डोर से एग्जिट होकर इस जगह पे टॉप पर आ पाएंगे। इसको हमने बहुत ही सिंपल पर रखा हुआ है, आप देख रहे होंगे कुछ तरीके से हमने इसका डिजाइनिंग यानी कि लुक तैयार किया हुआ है। और इस घर को बनाने में जो लागत लग सकता है वो आप किस तरीके से बनाएंगे और क्या-क्या मटेरियल से बनाते हैं उसी के ऊपर डिपेंड करते हैं। फिर भी आप ऐसे एवरेज एक पकड़ के चल सकते हैं, 8 से 9 लाख रुपए के अंदर आप इस घर को कर पाएंगे। दोस्तों यही था आज का हमारा सिंपल सा house plan. आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching Prem's home plan.